सर्च का ऑप्शन मिल जाता है। सर्च पे जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ ऊपर सर्च पे आप जाएंगे, यहाँ पर आपको ऊपर देखिए कैमरा दिखाई पड़ रहा है। कैमरे के ऊपर जाने के बाद यहाँ पर आपको इजीली वही इसके स्कैन कर लेना है। देखिए जैसे स्कैन करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये गाना आपका बजने लगता है। इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये गाना आपका प्ले हो जाता है।
नमस्कार दोस्तों, ALOK SUBLIMATION TECH में एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर सीखेंगे कि आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में Spotify को डाउनलोड करना चाहते हैं तो किस तरीके से करेंगे, डाउनलोड करने के बाद बार कोड को कैसे जनरेट करेंगे, म्यूजिक कोड को कैसे जनरेट करना है, उसके बारे में हम यहाँ पर आपसे STEP-BY-STEP इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और देखते रहिए ALOK SUBLIMATION TECH। तो चलिए हम लोग फटाफट गूगल को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर कुछ नहीं करना है दोस्तों, इजीली आपको गूगल पे जाना है। यहाँ पर इस तरीके से गूगल पे सर्च कर देना है और यहाँ पर इजीली आपको डाल देना है Spotify. जैसे ही आप यहाँ पर Spotify डालेंगे, यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है। ये देखिए, जैसे ही ये ऊपर आपको यहाँ पर Spotify get free free music आपको यहाँ पर एवरीवन दिखाई पड़ता है। इसके ऊपर हम लोग इजीली क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से क्लिक करते हैं, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए Spotify यहाँ पर इंटरफेस कुछ इस तरीके का मिलेगा आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डाउनलोड दिख रहा है। इस डाउनलोड के ऊपर इजीली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको डाउनलोड Spotify डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं इस डाउनलोड के ऊपर हमको इजीली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डाउनलोड हो चुका है। हम लोग इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही ओपन करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए रन का ऑप्शन आता है, हम लोग इस पर क्लिक कर देंगे कुछ इस तरीके से। जैसे ही हम यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे रन पे, तो ये देखिए हम लोगों का जो है ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाता है। तो ये दोस्तों जब तक इंस्टॉल हो रहा है तब तक आप अगर मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि इस तरीके के प्रिंटिंग आइडियाज़ और कंटेंट जो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता रहता हूं आप लोगों से मिस ना हो। तो ये देखिए दोस्तों हम लोगों का इंस्टॉल हो रहा है। जैसे इंस्टॉल होगा दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसको गूगल से आपको लिंक कर सकते हैं या फेसबुक से आप लिंक कर सकते हैं। तो इसको देखिए मैंने कर दिया है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप जब डिटेल भर देंगे तो यहाँ इस तरीके का इंटरफेस आपको मिल जाएगा। ये देखिए मेरा कंप्लीट हो गया है। तो हम लोग जो है इसको ओके कर देंगे। जैसे करेंगे ये देखिए ऑथराइजेशन कंप्लीटेड ऑप्शन आपको इस तरीके से मिलेगा। उसके बाद हम लोग इसको जो है इजीली चलेंगे यहाँ पर डेस्कटॉप के ऊपर जो आपका आइकन है Spotify का, यहाँ पर इस तरीके बन के आ जाता है।
ये देखिए Spotify आइकन यहाँ पर बन गया, हम लोग इसको ओपन कर लेंगे। कैसे काम करेगा ये देखिए, हम लोग इसको पहला ओपन करेंगे। पहले जैसे ही ओपन करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं बाएं तरफ ये देखिए कुछ इस तरीके का आपको कई ऑप्शन मिल जाते हैं, होम मिल गया, सर्च मिल गया, कुछ इस तरीके के इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे। तो हम लोग इजीली यहाँ पर इस तरीके से जो सर्च का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आपको मिलेगा। ये देखिए सर्च का ऑप्शन दे रहा है, तो हमको जो भी सॉन्ग इसके अंदर सर्च करना है, आपका मनपसंद सॉन्ग जो भी है, जो भी गाने हैं आपको पसंद है, जिसका कोड आप जनरेट करना चाहते हैं, उसको यहाँ पर उसका नाम डाल देना है। जैसे मुझे यहाँ पर आ रहा है तो मैं यहाँ पर डाल दूंगा चांद वाला मुखड़ा। तो ये देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पर डाला चांद वाला मुखड़ा, कुछ इस तरीके से हम लोगों का सॉन्ग यहाँ पर आ जाता है सर्च करने के बाद। ये देखिए जब आ गया है तो हम लोग इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं, ये देखिए थ्री डॉट का ऑप्शन ऊपर ये मिल जाता है। ये देखिए इस जो थ्री डॉट दिखाई पड़ा है इस पर हम लोग क्लिक कर लेंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर सबसे नीचे आपको यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर नीचे वाले पे हम लोग क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपका कोड यहाँ पर नीचे आ जाता है। देखिए थोड़ा सा इसको नीचे करते हैं, ये देखिए इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको कोड दिखने लगेगा। ये देखिए ये इसका कोड है, इस सॉन्ग का कोड है। इसको हमको इजीली कॉपी कर लेना है दोस्तों। यहाँ से कॉपी करने के बाद हम लोग इसको मिनिमाइज कर देंगे, यहाँ से कट कर देंगे। उसके बाद फिर से हमको चलना होगा गूगल के ऊपर, क्योंकि वहाँ से हमको कोड जनरेट करना है। तो इसको हम लोग मिनिमाइज कर देंगे। ये देखिए बार कोड हमने यहाँ से इसका लिंक कॉपी कर लिया है। अब हम लोग आगे फिर से एक नया पेज ओपन कर लेंगे गूगल के ऊपर। जैसे ही यहाँ पर हम गूगल पे ओपन करेंगे, Spotify Code यहाँ पर हम लोगों को डाल देना है इजली से। तो ये देखिए हमने Spotify Code जैसे ही डाला यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो हम लोग जैसे ही इसको ओपन करेंगे, या देखिए Spotify Code यहाँ पर लिख करके आ गया, तो हम लोग इसको ओपन कर लेंगे। जैसे ही ओपन करेंगे दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने होगा। तो ये देखिए यहाँ पर कोड आपको अपना जो कॉपी वहाँ से हम लोगों ने किया है उसको यहाँ पर हम लोग इजीली पेस्ट कर देंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए हमने इसको पेस्ट कर दिया। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं गेट Spotify कोड्स लिख करके आ रहा है। इस पर हम लोग जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो दोस्तों ये कोड तो आपको मिल गया है, लेकिन यहाँ पर आप चाहें तो इसका कलर जो है चेंज कर सकते हैं। ये देखिए इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं, या Spotify जो ये लाइनिंग टाइप का आपको दिख रहा है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। जो भी कलर आपको चाहिए मनपसंद कलर आप इसको कर सकते हैं। तो मुझे दोस्तों यहाँ पर व्हाइट बैकग्राउंड में चाहिए और बार कोड जो है वो हमको ब्लैक में चाहिए, तो हम लोग इसको इस तरीके से कर लिए हैं। ये देखिए मैंने अपने अकॉर्डिंग इसको कर लिया, चूँकि हमको ट्रांसपेरेंट प्रिंट करना है, एक्रेलिक के ऊपर प्रिंट करना है दोस्तों। तो यहाँ देखिए इस तरीके से आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पर चाहें तो जेपीजी या पीएनजी किसी भी फॉर्मेट में कर सकते हैं। इसको करने के बाद हम लोग यहाँ से डाउनलोड कर देंगे। जैसे ही डाउनलोड पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का ये देखिए आपका कोड जनरेट हो जाता है दोस्तों।
ये देखिए नीचे यहाँ पर हम लोगों का कोड जनरेट हो गया। हम लोग इसको ओपन करके यहाँ से इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे इजीली। ये देखिए हम लोग इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इसको जा कर के डेस्कटॉप के ऊपर या आप कहीं भी फाइल में इसको सेव कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने जो सेव कर लिया, उसके बाद हम लोग फटाफट फोटोशॉप को ओपन कर लेंगे। वहाँ पर हम लोग इसको डिजाइन करेंगे। जो हम लोगों को की चैन Spotify की चैन बनाना है उसके लिए हम लोग इसको डिजाइन कर लेते हैं। पहले जो भी साइज है आपका, यहाँ पर देखिए दो बाई ढाई में जो हम लोगों ने की चैन को लिया है उसको साइज़ में हमने इसको लेने के बाद हम लोग इसको इस जो हम लोगों को कोड मिला है हम लोग उसको जो है इजली यहाँ पर इसको सेट कर लेंगे। अगर दोस्तों आप लोगों को कोई डाउट आ रहा है तो दोस्तों आप लोग इजली कमेंट करके पूछ सकते हैं हमसे कि किस तरीके से करना होगा सर। यहाँ पर आप देख सकते हैं, बाकी तो मैं डिटेल में आप लोगों को बता ही दे रहा हूँ। ये देखिए मैंने इसको साइज को क्रॉप कर लिया है, चूँकि हम लोगों को ट्रांसपेरेंट प्रिंट करना है। बहुत सारे लोगों का वो दिक्कत रहता है कि सर मुझे जो है ये ट्रांसपेरेंट प्रिंट करना है तो बैकग्राउंड नहीं आना चाहिए। उसी के लिए मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर देखिए हम लोग इस तरीके से व्हाइट बैकग्राउंड व्हाइट पेपर पर हम लोग इसको सेट कर रहे हैं। जो भी आपका ब्लैक दिख रहा है यही केवल आपका प्रिंट ट्रांसफर होगा एक्रेलिक के ऊपर, एक्रेलिक की चैन के ऊपर। तो हम लोग देखिए उस तरीके से Spotify म्यूजिक को बना रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको। तो हम लोग इसको फटाफट यहाँ से सेट कर लेते हैं। और इसके बाद दोस्तों ये देखिए बराबर हमें हम लोगों को सेट कर लेना है। साइज मैंने आप लोगों को बता ही दिया है। उसके बाद यहाँ पर सेट कर लेंगे और आपको जो भी लिखना है, जैसे अगर आप इसके ऊपर कुछ लिखना चाहते हैं तो इसको हम लोग थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं। नीचे करने के बाद हम लोग यहाँ पर लिख भी लेंगे। जो भी नाम अगर आप लिखना चाहते हैं या सॉन्ग का नाम लिखना चाहते हैं, हिंदी में लिख सकते हैं आप या इंग्लिश में लिख सकते हैं, किसी भी उसमें जो है यहाँ पर आप लिख सकते हैं। ये देखिए मैं हिंदी में, मैं इंग्लिश में लिखूँगा यहाँ पर। तो हम लोग फटाफट इंग्लिश को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर हम लोग इंग्लिश में इस गाने का जो भी उसका गाने का नाम है हम लोग इसका नाम लिख देंगे ताकि इजी रहे जो है हम लोगों को जानने में कि कौन सा सॉन्ग का ये Spotify KEYCHAIN बना हुआ है। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे चांद वाला। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम लोग टाइम यहाँ पर टाइप कर दे रहे हैं चांद वाला करके। फिर उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर अपना नाम भी टाइप कर देता हूँ। चूँकि देखिए आप लोग यहाँ पर सिंगर का नाम लिख सकते हैं, चूँकि ज़्यादातर लोग यहाँ पर सिंगर का नाम ही और लिखते हैं, तो मैं यहाँ पर आप अपना नाम लिखने वाला हूँ, ALOK SUBLIMATION TECH करके मैं यहाँ पर डालने वाला हूँ। इसको एडजस्ट कर लेता हूँ थोड़ा सा इधर और इसको मैं बढ़ा लेता हूँ कुछ इस तरीके से। ये देखिए बड़ा करने के बाद थोड़ा सा साइड में इसको कर लेंगे हम लोग, इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाएंगे थोड़ा सा। ये देखिए सेट करने के बाद हम लोग यहाँ पर आप अपना नाम भी लिख लेते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हैं ALOK SUBLIMATION TECH कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पर अपना नाम भी डाल दिया है दोस्तों। तो इसको डा-, नाम डालने के बाद हम लोग इसको सेट कर लेंगे पहले। ये देखिए बराबर में रख करके हम लोग इसको सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से हम लोग जो है इसको सेव करेंगे।
ये देखिए थोड़ा सा और ऊपर कर लेते हैं पहले बराबर में सेंटर में दोस्तों आप लोगों को इसको सेट कर लेना है, क्योंकि आप इसको फिर उसके बाद जेपीजी पीएनजी में किसी भी फॉर्मेट में इसको आप सेव कर सकते हैं इजीली कंप्यूटर डेस्कटॉप के ऊपर, लैपटॉप के ऊपर। तो ये देखिए हम लोगों ने इसको सेट कर लिया है और इसको सेट करने के बाद एक ए फोर साइज़ का पेपर ले लेंगे हम लोग, उसको ऊपर जो है इसको सेलेक्ट कर लेंगे, मतलब बराबर में रख करके इसको कर लेंगे। और दोस्तों आपको बता दूं, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि इस तरीके से आपको म्यूजिक वहाँ पर बार उसका कोड निकालना है, लिंक निकालना है उससे, तो इसी तरीके से दोस्तों जितने भी गाने आपको बनाने हैं उस तरीके से आपको वहाँ से कर लेना है। हम लोग इसको सेव कर लेते हैं डेस्कटॉप के ऊपर कुछ इस तरीके से। डेस्कटॉप के ऊपर इसको सेट करने के बाद यहाँ पर हम लोगों ने सेव कर लिया। सेव करने के बाद हम लोग इसको प्रिंट दे देंगे SUBLIMATION पेपर पे।
तो ये देखिए दोस्तों, इसको इस तरीके से हम लोगों को सेट कर लेना है।
SUBLIMATION इंक की सहायता से हम लोग फटाफट इसको प्रिंट दे देंगे।
सेट करने के बाद हम लोग SUBLIMATION पेपर पे SUBLIMATION इंक की सहायता से इसको प्रिंट दे देंगे। प्रिंटिंग के पहले आपको ध्यान देना हो कि दोस्तों इसको मिरर नहीं करना है, क्योंकि हम लोग इसको एक्रेलिक के ऊपर प्रिंट करने वाले हैं। तो आपको ध्यान देना होगा कि अगर एक्रेलिक पे प्रिंट करते हैं तो आपको मिरर प्रिंट नहीं निकालना, सीधा प्रिंट आप लोगों को देना है। तो हम लोग इसको प्रिंट दे देते हैं सीधा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से जो भी प्रिंटर है आपका प्रिंटर सेलेक्ट कर ले लेना है और इसको जो है यहाँ से इजीली प्रिंट दे देना है। ये देखिए इस तरीके से हम लोगों का प्रिंटिंग निकलना स्टार्ट हो जाता है।
तो ये देखिए दोस्तों हम लोगों का प्रिंट आउट जो है निकल चुका है। Spotify म्यूजिकल फ़ोटो फ्रेम, यहाँ पर फ़ोटो की चैन, यहाँ पर इस तरीके से हम लोगों ने प्रिंट आउट निकाल लिया है। और ये देखिए ये एक्रेलिक जो है हमारा है की चैन, जिसके ऊपर हम लोग जो है फ़ोटो वाला की चैन बनाते हैं। तो आज हम लोग Spotify म्यूजिक वाला की चैन बनाने वाले हैं। तो वही सेम प्रोसेस करना है दोस्तों, आपको कुछ नया नहीं करना है। इसके पीछे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपको यहाँ पर जो है प्रोटेक्शन लेयर मिलती है उसको हमको इजीली निकाल लेना है यहाँ से कुछ इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हम लोग इसको जो इसके पीछे प्रोटेक्शन लेयर लगी रहती है इसको हम लोग पहले निकाल लेंगे। यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से हम लोग इसको निकाल लेंगे। निकालने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस पे भी आपको प्रिंट करना है वहाँ पर आपको इसको इजीली रख देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों का Spotify फ़ोटो की चैन कुछ इस तरीके से हम लोग यहाँ पर इसको कटिंग कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसको कटिंग कर सकते हैं। हम लोग इसकी कटिंग कर लेते हैं पहले सेट करने के पहले, क्योंकि ये एक में नहीं करना है, हम लोग को अलग अलग प्रिंट करना है। तो इसको हम लोग फटाफट पहले इसको कट कर लेते हैं, तो लगाने में आसानी होगी दोस्तों आपको इसको सेट करने के लिए।
ये देखिए एक इस तरीके से हम लोगों ने इसको कटिंग कर लिया। और दूसरा भी देखिए हम लोग इसको जो है इस तरीके से यहाँ पर आपको पहले चेक कर लेना है, इसको बराबर में आपका प्रिंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वैसे हम लोगों ने साइज़ को नाप करके ही निकाला है, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको बराबर दिख रहा है, तो हम लोग इसको भी कटिंग कर लेंगे फटाफट। और जो ये स्कैन कोड है, म्यूजिक कोड जो है, इसको तो आप लोगों को आइडिया है ही। अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो आप लोग इसको इजीली प्रिंटिंग के पहले आप लोग इसको चेक कर सकते हैं कि ये अगर आपका काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो हम लोग यहाँ पर दो ही करने वाले हैं, तो हम लोगों ने इसके पीछे का जो है प्रोटेक्शन लेयर को निकाल दिया है, बढ़िया से हम लोग इसको निकाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से इसको रख करके SUBLIMATION टेप की सहायता से इसको बढ़िया से लॉक कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसको हम लोग SUBLIMATION टेप की सहायता से इसको लॉक कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम लोग इसको बढ़िया से लॉक कर देंगे ताकि हम लोगों का प्रिंट आउट इधर उधर हिले नहीं और ये बढ़िया से प्रिंट आ जाए। ये देखिए इस तरीके से आपको इसको कर लेना है। यहाँ पर इसके पीछे भी इसको अगर आप लोग चाहें तो यहाँ से कटिंग करने के बाद इसको भी आप लोग सही कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर भी टेप लगा सकते हैं इस तरीके से। तो ये देखिए एक ये हम लोगों का कंप्लीट हो गया है। दूसरा भी इसी तरीके से हम लोग कर लेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो भी इसके पीछे प्रोटेक्शन लेयर है इसको हम लोग निकाल लेंगे पहले। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक प्लेन सरफेस होगा, एक यहाँ पर डॉट टाइप का दिख रहा है। पीछे की साइड में हम लोगों को, चूँकि हम लोगों नॉट मिरर प्रिंट आउट निकाला हुआ है, तो यहाँ पर हम लोग इस तरीके से इसको जो है प्रोटेक्शन लेयर को हटा लेंगे। उसके बाद फिर बैक साइड में हम लोग इसको प्रिंट कर देंगे। और ये फ्रंट में आपका विजिबल होता है दोस्तों, आप लोगों को तो पता ही है। अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि एक तरफ प्रिंट करेंगे तो दूसरी तरफ ये लाइटिंग में आपको दिखेगा। कैसे करना है ये मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि इस तरीके के प्रिंटिंग आइडियाज़ और जो Spotify या इस तरीके के कंटेंट जो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता रहता हूँ आप लोगों से मिस ना हो। ये देखिए इस तरीके से हम लोगों ने इसको निकाल लिया है प्रोटेक्शन लेयर को। निकालने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया से इसको साफ़ कर लेना है। और ये जो हम लोगों का प्रिंट आउट निकला हुआ है इस पर हम लोगों को बराबर में लगाकर ये देख सकते हैं आपका ये कोड यहाँ पर बराबर में दिख रहा है, फ़ोटो भी आपकी बराबर में आ जा रही है। इसको यहाँ से हल्का सा और कटिंग कर लेंगे हम लोग और इसको हम लोग SUBLIMATION टेप की सहायता से इसको बढ़िया से लॉक कर देंगे।
दोस्तों आपके पास जो भी मशीन है उसमें इसलिए आप इसको प्रिंट कर सकते हैं, चाहे वो सोलह चौबीस हो, पंद्रह पंद्रह हो या फाइव इन वन वाली मशीन हो, उसमें भी कर सकते हैं। अगर कोई मशीन नहीं है आपके पास इसमें से तो आप लोग जिसमें बैक कवर मोबाइल का प्रिंट करते हैं उसके अंदर भी आप लोग इसको इजीली प्रिंट कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है इसको। अब हम लोग चलते हैं फाइव इन वन मशीन के ऊपर, जो कि नॉर्मल ज़्यादातर लोगों के पास है। तो उस मशीन में हम लोग इसको टाइम और टेम्परेचर सेट करेंगे कि किस टाइम और टेम्परेचर पे आपको इसको प्रिंट करना है। ये देखिए दोस्तों, हम लोग five in one heat press machine के ऊपर आ चुके हैं। यहाँ पर हम लोग इस तरीके से इसको ऑन कर लेंगे। मोर की बटन हम लोग प्रेस करेंगे। यहाँ पर दोस्तों जो मिनिमम टेम्परेचर हम लोग रखेंगे उसको रखेंगे 350। कुछ इस तरीके से हम लोग इसको मोर की बटन प्रेस करके प्लस वाला बटन प्रेस करके हम लोग इसको बढ़ा लेंगे। मिनिमम टेम्परेचर जो होगा वो होगा 350 कुछ इस तरीके से, और मैक्सिमम टेम्परेचर जो होगा दोस्तों वो भी 350 होगा। कुछ इस तरीके से हम लोग इसको भी बढ़ा लेंगे। ये देखिए टाइमिंग जो होगा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 80 सेकेंड होगा, कुछ इस तरीके से इसको हम लोग बढ़ा लेंगे। ये देखिए 80 सेकेंड। हम लोगों की मशीन हीट होना स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों। जैसे ही मशीन ये हीट होगी मशीन बीप की आवाज़ करेगी। हम ये देखिए दोस्तों, हम लोगों की मशीन में हीट होने में कुछ ही सेकंड बचे हुए हैं।
हम लोग यहाँ पर
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों ने यहाँ पर Spotify जो है एक्रेलिक की चेन को यहाँ पर इस तरीके से रख दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ऊपर फिर हम लोग टेफ्लॉन सीट को रख देंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए जो पेपर वाला भाग है दोस्तों ये ऊपर की तरफ रहेगा कुछ इस तरीके से। इस तरीके से रखने के बाद हम लोग इसके ऊपर टेफ्लॉन सीट दूसरा वाला रख देंगे। अगर आपके पास डबल है तो इस तरीके से आप लोग रख सकते हैं, सिंगल है तो केवल ऊपर आपको रखना है, नीचे आप लोग ए फोर साइज का पेपर रख सकते हैं। तो ये देखिए ये मशीन ने बीप की आवाज़ कर दिया। हम लोगों ने जो टाइम दिया था वो टाइम कंप्लीट हो चुका है। प्रेशर को थोड़ा सा नीचे हम लोग इस तरीके से कर लेंगे। इसको नीचे करने के बाद हम लोग इसको प्रेस कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से प्रेस करने के बाद लास्ट वाली बटन प्रेस कर देंगे दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टाइम चलना स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही ये मशीन बीप करेगी टाइम कंप्लीट होगा, हम लोग इसके अंदर से निकालेंगे।
ये देखिए दोस्तों।
कुछ ही सेकंड बचा हुआ टाइम कंप्लीट होने में जैसे ही मशीन बीप की आवाज़ करेगी हम लोग इसके अंदर से की चैन को निकालेंगे। ये देखिए मशीन ने बीप की आवाज़ कर दिया। हम लोग मशीन को पहले इस तरीके से बंद कर देंगे यहाँ पर और इसको उठा लेंगे प्रेशर यहाँ से इस तरीके से हम लोग ऊपर कर लेंगे प्रेशर को थोड़ा सा। ये देखिए यहाँ से टेफ्लॉन सीट को हटाएंगे हम लोग। यहाँ पर दोस्तों आपको ग्लव्स का प्रयोग करना होगा, क्योंकि मशीन हम लोगों की जो है हीट है और यहाँ पर जो हम लोगों ने की चेन बनाया है ये भी हीट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए इस तरीके से हम लोगों का ये प्रिंट हो चुका है, ये देख सकते हैं।
ये देखिए, ये ठंडा हो जाए दोस्तों, फिर हम आपको दिखाते हैं इसको निकाल कर।
ये देखिए दोस्तों, हम लोगों का ये Spotify KEYCHAIN प्रिंट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ठंडा हो गया। अब हम लोग इसको फटाफट निकाल लेते हैं। इस तरीके से आप लोगों को इसको निकाल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया प्रिंट हुआ है ये। इस तरीके से हम लोग इसको निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम लोग इसको जो है टेप यहाँ पर जो हम लोगों ने लगाया है इसको निकाल लेते हैं। बैक साइड में यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया प्रिंट हुआ है ये। ये देखिए, ये टेप हम लोग निकाल लेंगे। इसके पीछे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक प्रोटेक्शन लेयर और लगी रहती है, तो हम लोग डायरेक्ट इसको निकाल देते हैं। ये देखिए, तब लाइटिंग आप देख सकते हैं कितना बढ़िया यहाँ पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है इस तरीके से। और इसका भी, इसके ऊपर भी प्रोटेक्शन लेयर है, थोड़ा धुंधला दिख रहा है। हम लोग इसकी प्रोटेक्शन लेयर को ऊपर की तरफ प्रिंट करने के बाद दोस्तों ये लेयर आपको निकालनी होती है। तो हम लोग प्रिंट कर चुके हैं इसको, तो इसको हम लोग इस प्रोटेक्शन लेयर को भी निकाल देंगे यहाँ से। तब ये लाइटिंग में आ जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी लाइटिंग आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया प्रिंट यहाँ पर आप लोगों को दिखाई पड़ रहा है इस तरीके से। अब ये तो हम लोगों का प्रिंट हो चुका है कीचेन दोस्तों। अब हम लोग यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये आपको मिलता है इसके साथ। ये देखिए, इस तरीके से हम लोग इसको लगा देंगे और उसके बाद फिर इसको यहाँ पर लगा देंगे और प्लास की मदद से दोस्तों इसको हम लोग थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ से हम लोगों को थोड़ा सा इसको दबा देना होगा। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये देखिए एक बन चुका है। हम लोग इसी तरीके से दूसरे को भी सेट कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, एक लगाने के बाद हम लोग दूसरा भी इसी तरीके से सेट कर देंगे। यहाँ पर आप लोगों को ये पूरा सेट मिलता है दोस्तों। ये देखिए इस तरीके से डालने के बाद यहाँ पर ये की चेन वाला भाग आपको मिल जाता है। ये देखिए, और इसको प्लास की मदद से हम लोग इसको भी थोड़ा सा प्रेस कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हम लोग इसको भी प्रेस कर देंगे। ये देखिए ये भी कंप्लीट हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये देखिए ये की चेन और ये दूसरा की चेन आपका कुछ इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं। Spotify म्यूजिक और फ़ोटो की चेन आपका कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये।
ये देखिए अब दोस्तों ये कैसे काम करता है, चलिए अब हम लोग फटाफट इसको भी चेक कर लेते हैं। printing तो हो गई दोस्तों, अब ये काम कैसे करेगा चलिए फटाफट इसको हम लोग चेक कर लेते हैं कि आप लोगों का ये काम कर रहा है कि नहीं, म्यूजिक की चेन आप लोगों का। तो चलिए फटाफट हम लोग इसको
तो हम लोगों का की चैन जो है प्रिंट हो चुका है, तो अब हम लोग इसको फटाफट चेक कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये मोबाइल है आपके पास, इस तरीके से मोबाइल के अंदर आपके यहाँ पर Spotify लोड होना चाहिए ऐप। जब इसको ओपन करेंगे आप यहाँ पर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सर्च का ऑप्शन दिया गया है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर नेट आपका ऑन होना चाहिए। इस तरीके से यहाँ पर देखिए ऊपर आपको कैमरा दिखाई पड़ता है। तो जैसे ही कैमरे पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको स्कैन करेंगे, यहाँ पर ये देखिए आपका गाना आ गया। ये देखिए इस तरीके से आपका गाना जो भी रहेगा आपका यहाँ पर बजने लगेगा। तो हम लोग फटाफट ये देखिए आपने एक को चेक कर लिया, अब हम लोग इसी तरीके से दूसरे को भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए दूसरा हम लोग जो है लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको, ये देखिए इस तरीके से हम लोग कैमरे को यहाँ पर इस तरीके से स्कैन करेंगे। ये जैसे ही स्कैन करता है देखिए ऑटोमेटिक ये गाना जो है बजने लगता है, ये गाना आ गया आपका, यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों आप लोगों का जो है जो भी आपका Spotify KEYCHAIN आप लोगों ने बनाएंगे, इस तरीके से आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर इसको कर देते हैं बंद। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए जैसे ही यहाँ पर आप जाएंगे इस ऐप के अंदर, इस ऐप को ओपन करेंगे, यहाँ पर आप जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पर आपको देखिए ये सर्च का ऑप्शन दिखाई पड़ता है, इस पर क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर ऊपर आपको कैमरा दिखाई पड़ेगा, इस पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको KEYCHAIN लेना है, इसको स्कैन करना है। जैसे ही स्कैन करेंगे यहाँ पर देखिए स्कैन जैसे ही करेंगे ये देखिए ऑटोमेटिक आपको ये गाना ले लेता है। उसके बाद यहाँ पर ये गाना आपका प्ले हो जाता है कुछ इस तरीके से। दूसरे गाने को भी हम लोग चेक कर लेते हैं एक बार फिर से। यहाँ पर इस देखिए इसको स्कैन करते हैं, ये देखिए, देखिए ये भी गाना बजने लगा। इस तरीके से दोस्तों ये आपका जो है Spotify KEYCHAIN आपका बन करके तैयार होता है और इस तरीके से आपका आपका काम करने लगता है। I hope कि दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो पे लाइक कर दीजिए दोस्तों। चैनल पे पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस तरीके के प्रिंटिंग आइडियाज़ जो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता रहता हूँ आप लोगों से मिस ना हो। इसी के साथ दोस्तों नमस्कार, मिलता हूँ किसी नए प्रिंटिंग आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।